So hello everyone, skills defence institute पर आपका अगेन से welcome है। आज के इस सेशन में JSSC clerk का प्रैक्टिस सेट नंबर 26 देखने वाले। सो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, माइका खान पाया जाता है। माइका खान बात करें हम लोग अभ्रक की, तो इसके लिए तीन प्रमुख जिले को याद कर लेना है, कोडरमा, गिरिडीह, हजारीबाग। ऑप्शन के मुताबिक इस प्रश्न का सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, बेतला राष्ट्रीय उद्यान मुख्यतः स्थित है। बेतला राष्ट्रीय उद्यान जो कि झारखंड का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है, इसका स्थापना वर्ष बात करें 1986 ईस्वी में। एरिया स्क्वायर क्षेत्रफल की बात करें 231.67 किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल में फैला हुआ है। बात करें यह किस जिले में स्थित है, तो बेतला राष्ट्रीय उद्यान जो कि लातेहार जिले में स्थित है। अगला प्रश्न है, संथाली, मुंडारी, हो तथा खड़िया मुंडा भाषा परिवार के हैं, ठीक है। उसी प्रकार उरांव, कोरवा तथा पहाड़िया जिसे कि मालतो भी बोलते हैं, यह किस भाषा परिवार से संबंधित रखता है? उरांव, कोरवा, मालतो की बात करें तो यह द्रविड़ भाषा परिवार से संबंधित रखती है। नेक्स्ट प्रश्न है, कितने राज्य झारखंड की सीमा में है? झारखंड की सीमा बात करें तो यह टोटल 5 राज्यों के साथ अपनी सीमा को साझा करती है। इस प्रकार आप लोग झारखंड का मैप इस प्रकार से इसका चतुर्भुजाकार का है। बात करें इसके पूर्व में वेस्ट बंगाल, पश्चिमी बंगाल के साथ यह अपनी सीमा को साझा करता है। पश्चिम में बात करें, पश्चिम में छत्तीसगढ़ राज्य के साथ सीमा को साझा करता है। वहीं पे बात करें उत्तर में बिहार राज्य के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। दक्षिण में उड़ीसा राज्य के साथ सीमा साझा करता है। और बात करें उत्तर और पश्चिम में यहाँ पे जो यूपी है, उत्तर प्रदेश के साथ झारखंड का एकमात्र जिला गढ़वा जिला जो कि साझा करता है। इस प्रकार ये 5 राज्य झारखंड के साथ अपनी सीमा को साझा करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, तोपचाची अभ्यारण्य स्थित है। तोपचाची अभ्यारण्य की बात करें तो यह झारखंड के धनबाद जिले में स्थित है और इसी अभ्यारण्य के मध्य में एक खूबसूरत झील है जिस झील का नाम है हरी पहाड़ी। यह भी प्रश्न पिछले एग्जाम में पूछे गए हैं कि तोपचाची अभ्यारण्य के मध्य खूबसूरत झील का नाम क्या है? क्या है? हरी पहाड़ी। नेक्स्ट प्रश्न है, झारखंड में कौन सा अरण्य प्रभाग का वृहत्तम संरक्षित अरण्य का क्षेत्र है? तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाता है option number B, Saranda. Next प्रश्न है, निम्न में से किस क्षेत्र में काली मिट्टी पाई जाती है? काली मिट्टी बात करें सर्वाधिक तो यह हजारीबाग क्षेत्र में पाई जाती है। सन 1914 में कौन सा आंदोलन हुआ? 1914 में आंदोलन की बात करें, आंदोलन घटा गया था ताना भगत आंदोलन जो कि 1914 में घटी थी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विद्रोह सिद्धू और कानू से संबंधित है? सिद्धू और कानू जो कि प्रमुख नेतृत्व करता थे संथाल विद्रोह, कब की घटना है? 1855 ईस्वी की। नेक्स्ट प्रश्न है, झारखंड का सबसे पश्चिमी जिला। झारखंड का सबसे पश्चिमी जिला बात करें तो झारखंड का सबसे पश्चिमी जिला है गढ़वा जिला और यही एकमात्र झारखंड का ऐसा जिला है जो कि 3 राज्यों के साथ अपनी सीमा को साझा करता है और उत्तर प्रदेश के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। 3 राज्य कौन कौन से बात करें, इस प्रकार आकृति है। इधर जो उत्तरी है, उत्तर में बिहार की ओर और पश्चिम में छत्तीसगढ़ राज्य के साथ, और यहाँ पे जो बात करें उत्तर पश्चिम में तो उत्तर प्रदेश के साथ। इस प्रकार गढ़वा जिला है जो कि वह इन तीन राज्यों के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। नेक्स्ट प्रश्न है, झूमर, पायका, नटुआ तथा अग्नि सभी प्रकार ये किस प्रकार के हैं? गीत हैं, भाषा है, लिपि है या फिर नृत्य है? तो ये नृत्य के प्रकार हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन जिला से कर्क रेखा गुजरता है? कौन से जिला से कर्क रेखा गुजरती है? झारखंड के रांची जिला से होकर के। झारखंड में सबसे ऊंचा जलप्रपात क्या है? झारखंड में सबसे ऊंचा जलप्रपात बात करें लोधा घाघ जलप्रपात, जो कि बूढ़ा घाघ नदी, जिसे हम लोग लोधा घाघ नदी भी कह सकते हैं, जो कि लातेहार जिले में स्थित है। इसकी टोटल ऊंचाई बात करें तो कुल ऊंचाई है 400 फीट, यानी कि 450 फीट। वहीं पे यदि हम लोग बात करें दूसरे जलप्रपात सबसे ऊंचा तो वह है हुंडरू जलप्रपात, इसकी ऊंचाई है 321 फीट और यहाँ रांची जिला में स्थित है स्वर्णरेखा नदी पर। स्वर्णरेखा नदी जो कि स्वतंत्र रूप से एकमात्र झारखंड की ऐसी नदी है जो कि बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिरती है। नेक्स्ट प्रश्न है, कोनारकुंड प्रोजेक्ट किस जिले में स्थित है? तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, गिरिडीह जिले में। बिरसा मुंडा का जन्म जयंती कौन सी है? बिरसा मुंडा की जन्म जयंती की बात करें, इनका जन्म 15 नवंबर 1875 ईस्वी में हुई थी। कब? 15 नवंबर 1875 ईस्वी में। मृत्यु की बात करें 9 जून 1900 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई थी हैजा नामक बीमारी के कारण रांची के एक जेल में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन जनजातियों के लिए विशेष केंद्रीय सहायता की स्थापना का उद्देश्य है? तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, सामाजिक आर्थिक विकास को बढ़ावा। नेक्स्ट प्रश्न है, झारखंड में कितने केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं? तो विश्वविद्यालय की बात करें, केंद्रीय विश्वविद्यालय की संख्या 1 है झारखंड में। अगला प्रश्न है, भारत के कुल लौह अयस्क भंडार के संबंध में झारखंड के लौह अयस्क भंडार का अनुमानित प्रतिशत हिस्सा क्या है? तो इस प्रश्न के सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, 25.7%। और लौह अयस्क बात करें तो यह सर्वाधिक धारवाड़ नामक चट्टान में पाया जाता है जो कि पश्चिमी सिंहभूम जिले में स्थित है। अगला प्रश्न है, 1857 के विद्रोह में पलामू में अंग्रेजों के विरुद्ध किस काबिलाई ने विद्रोह किया था? तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, भोक्ता। नेक्स्ट प्रश्न है, झारखंड के छोटा नागपुर क्षेत्र में लोकगीत का ज्ञात संगीत क्या है? तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। नेक्स्ट प्रश्न है, झारखंड के शुष्क क्षेत्र में खेती मुख्य रूप से किया जाता है। इस प्रश्न का सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, सूखी भूमि की खेती। अगला प्रश्न है, झारखंड के आदिवासी गांव में होकर का काम क्या होता है? होकर का काम बात करें तो इनका मुख्य कार्य होता है जानकारी को प्रचालित करना। अगला प्रश्न है, पलामू में कौन सी तेल की बीज अधिकतम मात्रा में उत्पादित होती है?
बात करें हम लोग तिलहन हो गया या फिर दलहन हो गया, इसका सर्वाधिक उत्पादन झारखंड के पलामू जिले में होता है। तेल के मामले में बात करें तो सबसे ज़्यादा किस प्रकार का तेल का उत्पादन होता है? तिल तेल का। अगला प्रश्न है, एकीकृत जनजातीय विकास परियोजना कहलाता है। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाता है option number A, Messi project. Next प्रश्न है, औंधी गीत को किस अवसर के रूप में गाया जाता है? औंधी गीत की बात करें तो यह शादी विवाह का गीत है। अगला प्रश्न है, मुंडा शासन में क्या रखते हैं? मुंडा शासन में बात करें पूर्वजों की हड्डियां रखी जाती है। अगला प्रश्न है, अंग्रेज के विरुद्ध 1831 के विद्रोह में किस जनजाति का उत्तराधिकारी शामिल था? तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, ए एवं बी दोनों, हो और मुंडा दोनों का। 1831 जो बात करें विद्रोह की तो 1831 विद्रोह जो कोल विद्रोह हुआ था, इसके प्रमुख नेता थे बुद्धू भगत। नेक्स्ट प्रश्न है, टिस्को को निम्नलिखित खदानों में से किस लौह अयस्क की आपूर्ति होती है? तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, नोवामुंडी की खान से। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, निम्नलिखित में से कौन से धर्म के लोग तीर्थयात्रियों के रूप में पारसनाथ पहाड़ी आते हैं? तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, जैन धर्म के लोग। पारसनाथ पहाड़ की बात करें तो यह झारखंड का सर्वोच्च ऊंचाई वाला चोटी है। इसकी टोटल ऊंचाई बात करें मीटर में 1365 मीटर, 1365 मीटर। फीट में बात करें तो वही हो जाता है 4480 फीट। इसे हम लोग सम्मेद शिखर के नाम से भी जानते हैं और यह झारखंड की सबसे ऊंची चोटी है। दूसरी सबसे ऊंची चोटी की बात करें तो वह सर्वोत्त पहाड़ी है।